अध्रिश्य दुनिया को माइक्रोबायोम कहा जाता है। माइक्रोबायोम सुक्ष्म जीवों का एक समुदाय है जो हमारे शरीर के अंदर और बाहर रहता है। इन में से ज्यादातर माइक्रोब्स हमारे पेट में पाय जाते हैं, खासकर बड़ी आंत में। हमारा gut microbiome उतना ही अनूठा है जितना हमारा fingerprints, इसका विकास जन्म से ही शुरू हो जाता है और यह जीवन भर बदलता रहता है microbiome हमारे स्वास्थे में बहुत महत्वपून भूमी का निभाता है यह भोजन पचाने और पोशक तत्वों को अवशोशित करने में हमारी मदद करता है यह हानिकारक बैक्टीरिया से लड़ने के लिए हमारी प्रतिरक्षा फ्रणाली को भी प्रशिक्षत करता है एक संतुलित microbiome संपून स्वास्थे में महत्वपून योगदान देता है Section 4 Friendly Bacteria हमारे सुक्ष्म सहयोगी, हमारे सुक्ष्म सहयोगी ऐसा नहीं है कि सभी बैक्टीरिया खराब होते हैं वास्तव में कई हमारे स्वास्थे के लिए फायदे मंद होते हैं इन्हें probiotics कहा जाता है एक उदाहरन Lactobacillus है जो दही में पाया जाता है Probiotics एक स्वस्थ पेट बनाए रखने और हमारी प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करते हैं Section 5 अपने आंतरिक पारिस्थिति की तंत्र का पोशन अपने आंतरिक पारिस्थिति की तंत्रा का पोशन हमारे खान पान और जीवन शैली की आदतें हमारे माइक्रोबायोम के संतुलन को सीधे प्रभावित करती है सही भोजन और स्वस्थ आदतें हमारे आंतरिक पारिस्थिति की तंत्र को मजबूत बनाती है फलों, सबजरियों और साबुत अनाज से भरपूर फाइबर वाला आहार अच्छे बैक्टीरिया के विकास को बढ़ावा देता है ये खाद्य पदार्थ हमारे शरीर के लिए आवश्यक पोशक तत्व भी प्रदान करते हैं तनाव, नींद की कमी और अंटी बायोटिक्स हमारे गट फ्लोरा के संतुलन को बिगार सकते हैं इन कारकों को नियंत्रित करना हमारे स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है सेक्शन 6 एक संतुलित माइक्रोबायोम बनाए रखना संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए एक स्वस्थ माइक्रोबायोम बनाए रखना बहुत जरूरी है यह हमारे पाचन तंत्र, प्रतिरक्षा प्रणाली और मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करता है हम ऐसा फाइबर से भरपूर संतुलित आहार खाकर जैसे कि भल, सबजियां और साबुत अनाज अपने भोजन में दही जैसे फर्मेंटिट फूड्स को शामिल करके जो प्रोबायोटिक्स से भरपूर होते हैं तनाव के स्थर को मैनेज करके, नियमित ध्यान और योग का अभ्यास करके और परियाप्त नींद लेकर और अन्टिबायोटिक्स का इस्तेमाल केवल जरूरत पढ़ने पर ही करके कर सकते हैं यह सब मिलकर हमारे माइक्रोबायोम को संतुलित रखने में मदद करते हैं सेक्शन 7 स्वास्थ्य का भविश्य हमारे माइक्रोबायोम को समझना एक जटिल पारिस्थिति की तंत्र है, जिसका हमारे स्वास्थे पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है. यह ट्रिलियंज ओफ माइक्रो ऑगनिजम से बना है, जिन में बैक्टीरिया, वाइरिसेज, फंजाई और अन्य माइक्रोब्स शामिल हैं. यह सब ही मिलकर हमारे शरीर के विभिन हिस्सों में रहते हैं और कई महत्वपूर्ण कार्य करते हैं. यह कैसे काम करता है, यह समझने से हमें अपने स्वास्थे को बेहतर बनाने के लिए परस्नलाइज तरीके खोजने में मदद मिल सकती है. उदाहरण के लिए, गट माइक्रोबायोम हमारे पाचन तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इम्यून सिस्टम को भी प्रभावित करता है. जैसे जैसे हम इस आकरशक दुनिया में और गहराई से उतरेंगे, हमें अपने माइक्रोबायोम को पोशित करके बीमारियों को रोकने और उनका इलाज करने के नए और नए तरीके देखने को मिलेंगे. सही आहार, प्रोबायोटिक्स और लाइफस्टाइल चेंजस से हम अपने माइक्रोबायोम को स्वस्थ रख सकते हैं और ओवरॉल वेल बीग को बढ़ावा दे सकते हैं.